अच्छा भी सेकिंड जो चेप्टर रहने हैं उसमें हमारे पास बेसिकली आते हैं तीन चीजे सेट्स फॉंक्शन्स एंड ग्रूप्स और फॉंक्शन को आगे हमने चेक करना है वो हमारे पास ग्रूप की प्रॉपर्टी सेटिस्फाइब करते हैं कि नहीं रिंग होता है इस इसमें आते हैं हमारे पास सब से पहले सेट्स की डेफिनेशन आपको शुरूर से पढ़ते हारे पांचमे को नहीं से ते हमारे पास क्या होता है वैर डफाइन अबजेक्ट application of well defined objects तो इसको हम आगे फर्दर उसकी टाहिस आती है इसमें इस में फरौबर सबसेट्ट ना भी तरह की नीचे देखते हैं फिर आगे इस में power set आता है power set find look करने का हमारे पास एक से होकते है let's suppose हमारे पास एक सेट है यह सबसेट बनेगे इसके सबसेट बनेगे एक खाली सड़ है et एक बनेगा टू और एक स्बवेबनेगा वनने का तू इट सेलफ भी होता है यह चार बनेंगे यह चार हमें कैसे बता लगा कि इसके चार ही सबसेट बनेंगे तो उसका फार्मला हमारे पास यह होता है तू की पावर अब इसकी पावर कितनी थी मारे पास नमबर ओफ़ एंट्स को शूग करते हैं इसे नमबर ओफ़ एलिमेंट्स थे तू तो तू टू जार फोर आजाएगा अब इसके सबसेट अमारे पास जो बनने थे वह बनने थे तो वो बनाने का ट्रीका करके है 10-7 हम मारे पास सिंगल सिंगल करके लिखने है फ्र डtimer करें डबल जबह करके सिरसमें ने किलते method कि अब्ध قाम तक हमने इसको पर सेट करते मैं तो यह देखा गर एकगे जैंपल मतलब यह आती इंद फेपर में agree सबसे कि अगर थे में बइट उसमें एक सट उसमें थीन ऐलिमेंट्टS तो उसके नंबर उफ सबसेट कितने वनें वार्ट फिर अगर दो हैं तो चार अगर एक है तो दो अगर दो हो तो चारोंगे अगर जीरो हो तो एक फिर पावर सेट, पावर सेट में भी यही आते है हमारे पास सारे के सारा, अल सबसेट अफ दा सेट इसकाल इट्स पावर सेट, इट इस रिटन एज पी ओफ एस, पी स्टेंड फावर, एस मतलब उसके जो सेट के अलिमेंट्स आ रहे, फॉर एजेंपल यह उसने बता गिया, अब मैंने टुभाई टो की अग्जंपल दिये, इसने 3 एजेंपल दे दिये, अब त्री एख, तुकी पावर थ्री हमें पता है, इसके कितने ऐलिमेंट्स बनेंगे, एट, अब ऐट ऐलिमेंट्स तो बन जाएंगे, लेकिन वो बनाने का तरीका करके है सबसे पहले आपको बताया है कि हमारे पास होता है एक empty set फिर सबको single करके लिख लिए x, y, z x, y, z फिर possibility बनती है x, y, y, z फिर z, x यह आ गया फिर उसके बाद double की भी possibility और कोई नहीं मतलब पहले x का relation y के साथ x का relation z के साथ फिर y का relation z के साथ तीनों का एक दूसरे के साथ relation मतलब देखें x का y के साथ भी आ रहे है x का z के साथ भी आ रहे है y का x के साथ भी है, y का z के साथ भी है z का x के साथ भी है और z का y के साथ भी मतलब आगे पीचे possibility यह करके कि आप लिख सकते हैं उसको न और फिर एड देंड हमारे पास थर्ड की तर्फ जब हम मूफ करेंगे तो थर्ड में तीन elements ही itself ही आते हैं तो इस तरह यह मारे पास total होगे आठ तू की पावर त्री एट तो यह total होगे 12345678 तो यह हमने मारे पास ही आगे power set power set of a जो set हमारे पास की तरह आ रहा था उसकी हमारे पास मतलब उसके जितने भी number of subset बनेंगे हाफ़जा आप 2.1 में से कौन से है question number one का part three question number one का part three अच्छा set की definition हम ने पहले की है set के बाद उसमें न उसको नो तीन तीन तरीकां से हम करते हैं कि set को कौन कौन से तरीकां से करते हैं कि बता किसी को descriptive builder और टैबलर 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 फार्म टैबलर यह होती है हमारे पास शावा शावा सब से पहली होती हमारे पास हमें दिया हो यह वाला क्वेशन होता है टैबलर फार्म में descriptive descriptive इसको describe नहीं क defendersिबटीव कि फार्म मि यह लैट स्पोज यह है इसको डिफाइन कैसे करेंगे हम एक से लेके हजार तक है फ़र्स्ट थॉजन नैच्रल नंबर नेच्रल नंबर क्यों आपको पता है पहले चेप्टर में हमने सारे सट पड़े हैं हुए सब्सक्राइब इसको डिसको डिफाइन करेंगे लिए तो इसको लिखेंगे हम हीं Plan 54 अठेस्ट विल्डट हचले नंबुर हेले हजार जो हैं ओ यदार के साथ और पहर ah okay CT हार वान जाती है मुअरे पास सैट बिल्डडर नूटेशन 17 कॲ यूटेशन 17 छिक कल होती यह इसको लिखते हैं हम mathematical form में मतलब mathematical form में हमने उसको define कर देना है अब ये तीनों चीजें हमारे पास होती है set to code define करने के लिए सबसे पहली होती है tabular form जो हमें normally देखने को मिलती है second होती है descriptive form जो हम इस set को define कर सकते हैं अपनी language में English में third one हमारे पास आगी set builder notation में हमारे पास हमने mathematically उसमें वर्ड यूज करने अच्छा उससे पहले थोड़ी सी यह नूटेशन का हम देख लेते है एक्स सच्ट यह होती है हमारे पास सच्ट डैट की नूटेशन जिसको बोलते हैं जब के यह होती है बिलॉंग्स टू मतलब बिलॉंग कर रही है उस सेट में से न अगर इसमें आजे हमारे पास कट लगा हो नौट बिलॉंग्स को पिर उसके बाद हमारे पास यह वाला इनुटेशन होती है एंड के लिए जिसको बोलते है और फिर फिर जो उल्टा भी है वह और के लिए और वी जो है हमारे पास वह और के लिए या जिसको बोलते हैं अर्दुम में न असलम या अली क्लास टेंड कर सकते हैं दोनों में से कोई भी टेंड करेगा तो वो कंडिशन सैटिस्फाय होगी जब यह आता है वर्ड और जब वो कहेगा असलम और अली क्लास टेंड करेंगे तो इसका मतलब दोनों को करनी बढ़ेगी और बोले दोनों में से कोई भी आसकते है फिर उसके बाद यह वाली less than आपको पता है यह greater than फिर यह less than and equal to यह greater than and equal to यह हमने इन कॉलिटीज में हमने डिस्कर Сीमी नहीं हमने उतס Haftar al Trap नहीं ह daí हम वे आगे यूज करनी है इसलए जी हाफवसाब अब बताईएगा इसका question number पहले का कौन सा part है पार्ट थ्री पार्ट थ्री में हम आरे पास उसने लिखा हुए से बिल्डा नटेशन में हमारे पास बिखार करेंगे सेट्विल्डा टेशन में करने के लिए सबसे पहले स्थन के इसी अपनिशाट के लोगी साट स्थन इंट इस ब्लास मांने का तो ब्स मैन इस इसको बोलके हैं such that x belongs to integers, set of integers, फिर आगे जब ये बात बता दी, इतनी बात बता दी, अगर ये होता है ना हमारे पास इस तरह, 0 plus minus 1 plus minus 2 up to so on, हमने just ये लिखना था फिर इसको, x, x जब के बलॉंग कर रहा है, set of integers में से, बस इतना काम खतम, लेकिन अब भी इस पे condition लगी है, ये closed है, ये एक finite set है, finite set की भी definition देख लें, जिसमें हम उसको count कर सकते हूं, infinite जिसको हम count ना कर सकें, तो अब ये देखें, ये हमारे पास क्या है, minus, मतलब अगर हम इसको इस तरह denote करते हैं, ये ऐसे draw करते हैं इसको, ये minus thousand, ये दरम्यान में zero, ये आगया हमारे पास plus thousand, मतलब ये वाला set हमने सारा define करना है, set builder notation में, मतलब minus thousand से लेके, ये कहां तक जा रहा है, plus thousand तक, और ये वाले दोनों number भी ही, इसमें include है, मतलब अगर वो less than, greater than लगाते हैं, साथ हमने equal to भी लगाना है, अब ये देखें, ये हमारे पास z में से आ रहा है, and minus thousand से लेके, x पे condition लगने लगे, minus thousand से लेके, less than and equal to x, less than and equal to कहां तक जा रहे हैं, thousand तक, ये condition हमने इसको satisfy कर देनी है, इस तरह, पहले हमने बताना है कि ये कौन से सैट है हमारे पास, जैसे इसका बता रहा है, पहले का था, वो natural number था, और वो कौन से natural number थी, x less than and equal to thousand, हमने पाता है, natural number one से start होते हैं, अगर हम इधर लिखते हैं, natural number तो हमारा question गलत हो जाना था, क्योंकि natural number में, माइनस वाली condition हमारे पास नहीं आती है, तो next of us आप कौन से question है, सर नेक्स्ट है इसका part 11, इसका part 11, जी सर, ओके, ओके, जी आपस हाब, question number 11 इसका सोरी question number part पहले का 11 पार्ट, आपको पहले तीन बताईए ना, तो अब उसने descriptive बता दी है हमें, इसमें, question number 11 में, जो पहले का 11 पार्ट है, set of all real number between 1 and 2, आपको पता है, set of real number 1 और 2 के दिरम्यान कितने होते हैं, तो बता सकता है, मुझे? चर्ट, repeat करेंगे, ये देखे, मैंने बोला है, 0, ये आगया 1, ये आगया 2, इन 1 और 2 के दिरम्यान में, कितने elements होंगे, real number में, 10, नहीं, 10, नहीं, infinite होंगे हमारे पास, हम नहीं कॉन कर सकते, इन के दिरम्यान आता है, 1.1, 1.12, 1.11, 1.13, 1.1456, 1.7, अभी तो ये 1 वले हैं, तो पता नहीं है कब, 1.999999999999, इस तरह करते जाएं, इन के दिरम्यान हम बेशमार होते हैं, जिनको हम सौल, बता नहीं सकते हैं, मतलब, कि इन के दिरम्यान कितने अलिमेंट्स आ रहे हैं, क्योंकि ये सेट ओफ रियल नमबर है, सेट ओफ रियल नमबर में आपको पता है, कौन से नमबर जाते हैं, रैशनल एंड इरैशनल नमबर, उन दोनों का सम होते हैं, तो इसमें हमारे पास अब बेशमार नमबर आते हैं, अब उसने खुद ही बता दिये, रियल नमबर है, तो हमें पहली कंडिशन तो असान होगी, एक्स, तो उसने खुद ही बता दिये, यहां तक काम खतम होगा, बिट्वीन वन एंड टू, वन और टू उसके शामिल नहीं है, इनके दर्मियान वाले नमबर, बिट्वीन बोला है उसने, नोट उसने बोला है, एक्जेक्ट वन एंड टू, तो अब यह देखे, एंड कंडिशन लगा के हमने क्या कर दिया, वन लेस देन एक्स, लेस देन तू, तो यह हमारे पास वो कंडिशन मन की, सेट विल्ड अनुटेशन की, यह ज़्याद तर MCQs में आते हैं, लेकिन वो भी बहुए, बाई चाहांस ही है, बहुत मुश्कल है इसमें से, क्यूंकि यह आपने पढ़ते आ आ रहे हैं, पांचमी क्लास से न, यह टापिक, सेट्स वाला, इसलिए इसमें दुबारा रेपिटिशन तो होती है, लेकिन आते नहीं हैं इसमें से, नेक्स्ट कौन से हैं, नेक्स्ट है क्वेशन नमबर टू का पार्ट वान, पार्ट वान, अब यह देखें, डिस्क्रिप्टिव फार्म ने हमें इसको डिफाइन करना है, एंड टेबलर फार्म, राइट इच अफ द फाल्विंग सेट इन डिस्क्रिप्टिव एंड टेबलर फार्म, अब जब हम इसको डिस्क्रिप्टिव फार्म में करेंगे, डिस्क्राइब करना है, कौन से नेचल नंबर है पहले दस नेचल नंबर यह देखो यह पहला दस शामिल है न इकोल टू भी आ रहे है एक्स सच डाट एक्स ब्लॉंग्स टू नेचल नंबर और कहां तक है नेचल नंबर टैन तक तो इसका मतलत तो टैन तक हम कैसे लिए 123456789 यह हमारे पास टैबलर फाम में आ गया नेक्स आफजा इसका नेक्स पांचमा पार्ट में हमारे पास आ रहे है जी पांचमें पार्ट में हमारे पास आ रहे है इसमें कहरे है कि X such that X belongs to P P from प्राइम सेट प्राइम नंबर जो हते हैं हमारे पास X less than equal to नहीं लिखा less than 12 अब सबसे पहले तो आप आ पाना इसका टैबलर फाम ना हो प्राइम नंबर आपको पता है कहां से शुरू होते हैं यह लिखा हूँ है दो से दो तीन पान साथ ग्यारा ऐसे नंबर जो अपने आप पे तक ड्वाइड हो और वन पे ड्वाइड हो और उनके जो factors बनते हैं वो different हो इसलिए one नहीं आता है इसमें तो इसमें अब इसको क अगर वो इधर equal to भी डालता less than and equal to अगर इधर 13 कर देता और साथ उसमें डालता less than and equal to 13 तो यह हमारे पास इसका अंसर आज़ी है नेक्स्ट ओके यह हमारे पास आगया जी x such that x belongs to o o इधर क्या है यह सारे सेट आपको एक दफार में दबारा इधर लिख देता हूँ यह होता है n for natural w for hall o for odd e for even आगे z for integer p for prime q for rational q dash for irrational r for real sorry dash नहीं आना था c for complex अगर यह चीज़ें आ रही है तो इसका मदलब आपको पता होना चाहिए कौन सेट है अब इधर उसने बोला है कि ओ अब अब सैट आट ओफ सैट ओफ हमारे पास question number six में हमारे पास अब आगया odd number set of odd number अब किन के between हैं odd number तो ऐसे one भी होता है तो वो नहीं लिखा है नहीं बिट्वीन किसके है equal to भी नहीं लिखा यह भी condition देखनी है between इसलिए हमने वह होना between three and twelve the set of odd integers between three and twelve three and twelve के दर्मियान कौन कौन से होते हैं five, seven, nine गया ना वह हमारे पास टैबलर फार्म में आ जाएगा तो यह हमारे पास इसका required result होगा सर तो फिर पांच में भी यह लिखेंगे set of प्राइम नंबर between two and twelve between two उदर किदर है नहीं इसने पांच में आपने इसने यह नहीं कहा तो आई प्राइम नंबर तो शुरुई तो शुरुई टू से नहीं होते वह वह तो understood सी बात है ना हमें वह तो हमें पता है ना लेकिन हमने इधर condition अगर तो उसने लिखी होती two वाली तो फिर हमने कहना था two अब यह देखो शुरू पहला स्वाल जो इसका किया है हमने अब उसने natural नंबर जो लिखा था यह देखें यह वाला यह हमने क्यों नहीं लिखा फिर between one and ten क्योंकि हमने पता है natural नंबर किसे start होता है वान से लेके ना हाफ़स आप यह सर ठीक है next question आई एक नौवा पार सर यह भी और कई है five और five भी शामिल है उसमें और seven और नंबर मदब यह दो ही आएंगे इनके दरम्यान में तो कोई और नंबर होते है यह देखे टैबिलर फाम में क्या आगया हमारे पास five और seven और इसमें जब हमने इसको describe करना है अब इनका तरीका काड़ लिखे डा सेक्ट ओफ और इंटीजर फ्राम फ्राम लिखा है कब जब यह equal to की कि निटेशन आगी तो तब लिखना है हमने उसको फ्राम जब इकोल टू की निटेशन नहीं आएगी तब हमने लिखना है बिट्वीन है ठीक हो गया फ्राम फाइफ अप टू सेवन हो जैसे है सेल लगी होती है आउटफिटर बनेंजा या सतरंगी या जो भी है जितने भी ब्रैंड है उन पर लिखा होता है ना अप टू फिफ्टी परचर्ड मतलब मैक्सिमम कोई आर्टिकल होगा उस पें 50 परचर्ड होगी बाकिसमे तो धोरी होगी कोई प्रच्ड किसी पर फंद्रह परच्ड किसी पर बीज पर पक्चिस जब लिखाता है है तो फ्लैट पिप्ट किप्ति तो उसका हमारे पास जितनी भी दुकान में आर्टिकल एक्टम्स पढ़ी हैं वो सारी कि सारी 50 पर संट पर और नेक्स आफ़सर और पार्ट सेंट बार्मा पार अच्छा भी इसमें आगया हमारे पास रैशनल नंबर अब यह देखें यह क्यों स्टैंड फॉर रैशनल नंबर आपको भी उताया साथा दा सैट अफ्रैशनल नंबर आपको सटीसफाइंग कंडिशन यह वाली जो कंडिशन है वो उसको साटिसफाइ करें वह कों सी कंडिशन है वह कोई भी नहीं है क्यों कि जब यह देखें यह हमारे पास एक्स केर इकवल टू हम एक्स की वैली नुका लेंगे क्योंकि ह पर से हम जितनी बात करते आ noodle उसका बताटी आ रहे हैं एक सच्वांग सु जब इदर एक स्क कर लेंगे कर यह ज़िए का बंद देगा हैं यह वाली कंडिशन कौन से हैione डलाइं और बनेंगे तो अगर दो आजब थान थे तो फ्रेक्ट स्केर आता है अंडरूट के अंदर जब एक्ट स्केर नहीं है तो और रेशनल नुम्बर होता है तो प्रफेक्ट स्केर नहीं हाथ यह प्रफेट स्केर नहीं है तो अब यह देखें टैबलर फार्म में तो यह जो हमारे पास था डिस्क्रिप्टिव फार्म वह तो हमने यह लिख दिया दस एट ओफ रेशन लंबर जो सैटिस्फाइब कर रहा है इस कंडिशन को लेख सकते हैं अब जो टैबलर फार्म में लिखना तब हम लिकित लिख सकते हैं न जो हम ँसमें कोई किश्चन के लिए स्कोन पेलाट के लिए इसको ऌनदे के बाद हमारे पास यह कि इन् junt quelques जो आप भी आपको बताया था डाज नौट ब्लांग्स टू क्यू तो क्यू पर नहीं है यह इसका मतलब यह कौन सा सट है मारे पास खाली सेट है टैबिलर फाम में आपने कुछ ना कुछ तो लिखना है न तूदर क्या लिखेंगे फिर एंप्टी सेट यह फूसब नेक्स नेक्स्ट इसका सोलवा पाट इसर सोलवा अब कर एक्स बलॉंग्स तू रियल नंबर एंड एक्स दस नौट बलॉंग्स तू राशनल नंबर यह कौन सा होंगे अंडर्स्टूट सी बात है आपको पता है कि क्यू और क्यू डैश का सम होता है क्या सैट ओफ रियल नंबर अगर उसमें क्यों नहीं है तो वह कौन से होंगे है क्यू डैश इर्डैशनल होंगे लगी समझ के नहीं जैंगे ना अब इसको डिस्क्राइब कैसे करने इस यह करें हमारे पास धिस्क्राइब इसमें यह करेंगे BCAA 10 प्रेयल नंबर वी चान्ड 9 रेशनल वही एक इसे को तो टैबलर फ़ाम हमें कैसे लिखना है इसको सैट ऑफ रिए नित्रम में आपको पता है उसमें यह स्टेटमेंट लिखते हैं आपने त्रेक्ट्टि उसको बता देना यह वाली फाम क्यूंकि यह आपके पास आपको रिजन बता दिए क्यूंकि उसमें यह सेट निकल जाने रैशनल का पीछे कौन से रैजन है रैशनल का और इसमें हमारे पास जब डिस्क्रिप्टिव फाम में करना है उसको तो वह आजएगा सैट आफ रियल नंबर विचार नौट रैशनल जी कि आफ़स आप next तो इसमें कहेरा है तूपर सपसेट अव इच अफ दफाल्विंग सेट अब कोई भी प्रौपर सबसेट हमने क्या करना होता है प्रौपर सबसेट हमने बेसिकली यह इफाइन करना होता है उसमें कि टू प्रॉपर सबसेट उसने बोला है ना इनके सबसे पहले तो सबसे पहले तो हमारे पास प्रॉपर सबसेट इसके सबसेट बना लो इसके सबसेट बनने आठ इसके चार इसके नेचल नमबर के हमारे पास बेशमार बनने है कोई नहीं हमें बता क्योंकि इंफिनिट सेट आप इसका कौन सा पार्ट है पहला दूसरा और आखरी पहले पार्ट में हमारे पास आपको पता है आपको प्रॉपर सबसेट ऑफ एबी सी आपको दोनों इसमें उससे बाहिट तो नहीं ना रहें कि अग्यार नहीं लिखने सर्थ है उसने पूछ पूचा है तूप उसने टूप आया तो हमने यह लिख दिया कि मतलब यह उसके प्रॉपर सबसेट है एबी सी के तो इसी तरह जाओ नेक्स्ट है हमारे पास जीरो वन है तो वह जीरो और वन जीरो और वन हमारे पास डियेक्टर हम लिख देंगी जीरो और वन इनके क्या है प्रॉपर सबसेट है और जो लास्ट वाला है लास्ट वाला टू प्रॉपर सबसेट अच्छा तो प्रॉपर सबसेट वो जो लास्ट वाला प्वेशिन था उसके देख़ें अच्छा उसमें कहा रहे हैं x such that x belongs to q rational number and 0 less than x अच्छा अब यह देखें इसके न हमने main main लेने अगर हम इसके real line draw करते हैं यह real line draw की यह आगया हमारे पास 0, यह आगया 1, यह आगया minus 1, यह आगया 2 अब 0 तो उसमें शामिल नहीं है, 0 से next वाले 2 उसमें शामिल है इसका मतलब एक तो हम उसका one कर सकते हैं, यह वाला एक तो हम one कर सकते हैं, अब one भी शामिल है और two भी शामिल है तो हम एक set यह नहीं बना सकते हैं, one or two, यह भी इसका subset ही होगा न, proper subset one or two का, क्योंकि उसमें elements और ज्यादा आ रहे हैं, उसमें elements आ रहे हैं बेशमार आ रहे हैं, मतलब ये तो हमें पता था, ये जनल जनल तो हमें पता है, वान और टू, इनके दम्यान बेशमार है, फिर जीरो तो शामिल नहीं था लेकिन जीरो से 0.1, 0.9, 0.6, ये सारे की सारे हमारे पास आ रहे हैं, ये जो हमने उसकी टाइप्स पढ़ी थी, पास आ सकती है, और आफ़ जाब इसका कोई क्वेशन है, आखरी मिनिट रहे गए, उसका क्वेशन जी सर, और सर ये कहते हैं, मीटिंग कब है, मीटिंग पंद्रह को है, जी कैसे सर, क्या है, जार को हम से मीटिंग,